नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि दूद कब पीना चाहिए कब दूद पीने से हमें फाइदा ज़ादा मिलता है इसके बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दोस्तो रोजाना दूद पीना सरीर के लिए बहुत फाइदमान माना जाता है हर उमर के लोगों के लिए ये बेहत लाव करी है दूद पीने से कैलसियम और प्रोटिन मिलता है दोस्तो आप चाहे तो इसे प्लेन या फिर बदाम, केसर, इलाइची, हल्दी, आदी जैसी कई च साथ बने रहिए और इस वीडियो को लाश्ट तक देखते रहिए हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि दूद पीने का सही समय और साथ ही ये भी जान लीजिए कि गब होता है दूद पीना हानी का रख जी हां दोस्तो दोस्तो आई ये जानते है दूद पीने का सही समय क्या है दोस्तों नास्ते के साथ दूद पीना काफ़ी फाइदमंद होता है सुबे सुबे दूद पीना विक्ति को पूरे दिन तरो ताजा महसूस करवाते है चालीस से पचास के उमर से लोगों को दो पहर में खाना खाने के एक घंटे बाद दूद पीना चाहिए बच्चों का कहना है कि साम के समय दूद पीने से बच्चों की आखे अच्छी और स्वास्त रहते हैं जो लोग रात में पढ़ाई या कुछ ऑपिस का काम करते हैं उन्हें रात में दूद का सेवन जरूर करना चाहिए ऐसा करने से कॉंसेंट्रेशन सही बना रहता है और नेंद भी अ आयरुवेत के अनुसार किसी भी नमकीन चीच के साथ दूद का सेवन नहीं करना चाहिए पाचन कमजुर हो या फिर तोचा संबंदी कोई विमारी हो तो दूद नहीं पीना चाहिए खाना यानि लंच या डिनर के साथ तो कभी भी दूद नहीं पीना चाहिए खाना खाने क तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ सेयर कर दीजिए दोस्तों अगर आपने अभी तक अमरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और इस चैनल के वीडियो के नोटिफिकेशन को आउन कर दीजिए